के साथ तुम्हारा मैंने मांग लिया संग।
साउथ की वो अभिनेत्री जिन्होंने बॉलीवुड में मचाया धमाल।
ढूंढो ढूंढो रे साजना, ढूंढो रे साजना मोरे कान।
बड़ी बड़ी आंखों वाली वो एक्ट्रेस जिसकी थी दुनिया दीवानी, अपनी अदाकारी के दम पर कैसे बनी पहली फीमेल सुपरस्टार।
मैं क्या करूँ राम, मुझे बुढ़ा मिल गया।
वो अदाकारा जिसके लिए राज कपूर तक लाइन लगाकर बैठते थे, कैसे इलाज कराते कराते डॉक्टर को ही दिल दे बैठी थी अभिनेत्री।
दिल जो प्यार करेगा वो गाना गाएगा दीवाना।
तेरह साल की उम्र में ही अभिनय का वो लोहा मनवाया जो बड़े बड़े दिग्गज अपनी जिंदगी भर नहीं कर पाते थे।
सैया दिल में आना रे, आके फिर ना जाना रे, ओ आके फिर ना जाना।
और जब बोल्ड लुक में नजर आई तो पिक्चर देखने के लिए लोगों ने खरीदी थी ब्लैक में टिकट। और क्या था इस अभिनेत्री का दिलीप कुमार से कनेक्शन?
तुझे इतना ही कहता हूँ कि मुझको तुमसे प्यार।
क्या राज कपूर के साथ था इस अभिनेत्री का अफेयर?
मेरे सनम दो जिस्म मगर एक जान।
है अभी बहुत कुछ और, तो चलिए शुरू करते हैं। बॉलीवुड की महान अभिनेत्री vyjayanthimala का जन्म तेरह अगस्त 1936 को तमिलनाडु में हुआ था। इस महान अभिनेत्री ने भी एक्टिंग की शुरुआत मात्र तेरह वर्ष के उम्र में कर दी थी। उनकी खूबसूरती और मासूमियत ने उन्हें एक अलग ही पहचान दिलाई।
रुला के गया सपना मेरा।
vyjayanthimala हिंदी सिनेमा जगत की सफल अभिनेत्रियों में से एक हैं। vyjayanthimala वो अभिनेत्री हैं जिन्होंने सबसे पहले हिंदी सिनेमा जगत और साउथ फिल्म इंडस्ट्री में काम कर सफलता को गले लगाया था। ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि vyjayanthimala एक ऐसी अदाकारा हैं जिनमें हुनर की कोई कमी नहीं है। एक्टिंग, उनका डांस सभी लाजवाब है। वहीं फिल्मों में अगर आज अभिनेत्रियों के डांस को इतना अहमियत मिलता है तो उसके पीछे की वजह भी vyjayanthimala ही है। vyjayanthimala ने सिर्फ दक्षिण भारतीय ही नहीं, हिंदी सिनेमा पर भी राज किया। बड़ी और खूबसूरत आंखें, शांत चेहरा और दिलखुश कर देने वाली मुस्कान, आखिर कौन उनका दीवाना न बन सके। उन्होंने बॉलीवुड से लेकर टॉलीवुड तक अपनी पहचान बेहतरीन एक्ट्रेस के तौर पर बनाई। उन्हें ऐसी अभिनेत्री के तौर पर माना जाता है जिन्होंने दक्षिण भारतीय अभिनेत्रियों को बॉलीवुड में विशिष्ट पहचान दिलाई। दक्षिण के सिनेमा में काम करने के बाद उन्नीस सौ इक्यावन में vyjayanthimala ने बॉलीवुड में पहली फिल्म बहार की थी।
इसके कुछ समय बाद साल उन्नीस सौ चौवन में फ़िल्म नागिन वैजयंतीमाला के सिने करियर की पहली सुपरहिट फ़िल्म साबित हुई। इसके बाद उन्होंने देवदास, साधना, मधुमती, गंगा जमुना, संगम, संघर्ष जैसी कई फ़िल्में दी। उन्हें इन फ़िल्मों के लिए कई पुरस्कार मिले। शरद चंद्र के उपन्यास पर बनी फ़िल्म देवदास में वैजयंतीमाला ने चंद्रमुखी का किरदार निभाया था और इसमें उन्हें बहुत सराहा गया था। इसके लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री का फ़िल्म फेयर पुरस्कार मिला था। वहीं उन्नीस सौ अट्ठावन की फ़िल्म साधना में वैजयंतीमाला को उनके जीवन का पहला सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का फ़िल्म फेयर पुरस्कार मिला था। फ़िल्म में उनकी एक्टिंग बहुत ही दमदार थी। मधुमती फ़िल्म पुनर्जन्म पर आधारित थी। इस फ़िल्म में वैजयंतीमाला ने तिहरी भूमिका निभाई थी। इससे दर्शक उनके फ़ैन बन गए थे। तिहरी भूमिका निभाकर वैजयंती ने सिनेमा में अपना दमदार कदम रखा था। हालाँकि इसके लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के फ़िल्म फेयर पुरस्कार के लिए सिर्फ़ नामांकित ही किया गया था। उन्नीस में फ़िल्म संगम प्रदर्शित हुई। राज कपूर निर्मित निर्देशित संगम प्रेम त्रिकोण पर आधारित थी। इस फ़िल्म में उनकी जोड़ी राज कपूर और राजेंद्र कुमार के साथ रही। साथ ही यहीं से उनके और राज कपूर के अफेयर की खबरें शुरू हो चुकी थी। सिनेमा जगत में अभिनेत्री और अभिनेता के अफेयर के किस्से आम हैं। अक्सर साथ में काम करते हुए एक्टर एक्ट्रेस को एक दूसरे से प्यार हो जाता है। उस जमाने में वैजयंतीमाला और दिलीप कुमार की जोड़ी को बहुत पसंद किया जाता था। दिलीप कुमार संग वैजयंतीमाला ने नया दौर, पैगाम, लीडर जैसी शानदार फ़िल्में की। काम करते करते दिलीप कुमार और वैजयंतीमाला का नाम साथ में जुड़ने लगा। दिलीप कुमार के बाद अभिनेता राज कपूर संग वैजयंतीमाला के अफेयर की खबरें सामने आई। इस बात की भनक जब राज कपूर की पत्नी को लगी तो उन्होंने इन खबरों से साफ़ मना कर दिया था। फ़िल्म संगम के बाद राज कपूर और वैजयंतीमाला ने एक दूसरे से दूरी बना ली और सुपरहिट जोड़ी टूट गई। फ़िल्म नया दौर और उसके गाने उड़े जब जब जुल्फे तेरी दोनों ही सुपरहिट साबित हुए। वैजयंतीमाला ने इस गाने से ही अपनी पहचान बना ली। इसके बाद वो एक के बाद एक कामयाबी की सीढ़ियाँ चढ़ती गई और बॉलीवुड में अपनी दमदार अदाकारी की छाप छोड़ गई। वैजयंतीमाला ने अपनी माँ से बचपन में ही इंडियन क्लासिक से लेकर वेस्टर्न डांस तक सब सीख लिया था। वैजयंतीमाला के हुनर की झलक कई फ़िल्मों में देखने को मिली। वैजयंती को अपने दमदार अभिनय के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का फ़िल्म फेयर पुरस्कार मिला। वैजयंती माला ने अपने करियर में दिलीप कुमार, राज कपूर, देवानंद, राजेंद्र कुमार, सुनील दत्त जैसे बड़े बड़े कलाकारों के साथ काम किया। इसमें उनकी जोड़ी हालाँकि सबसे ज़्यादा राजेंद्र कुमार के साथ पसंद की गई। अब बात करते हैं कि कैसे वैजयंती माला ने अपना दिल अपना इलाज कराने वाले डॉक्टर को ही दे दिया। वैसे तो vaijanti mala का नाम दिलीप कुमार से लेकर राज कपूर जैसे दिग्गज कलाकारों से जुड़ा, जैसा कि हमने आपको पहले बताया, लेकिन वो सही मायनों में अपना दिल डॉक्टर चमन लाल बाली से हार गई। ये बात उस वक्त की है जब vaijanti mala को निमोनिया जैसी गंभीर बीमारी हो गई थी। अपनी इस बीमारी से छुटकारा पाने के लिए वो डॉक्टर चमनलाल बाली के पास पहुंच गई। इलाज कराते कराते दोनों काफी नजदीक आ गए थे। हालांकि डॉक्टर साहब तो पहले से ही उन पर फिदा थे। इसके बाद दोनों ने एक दूसरे से अपने दिल की बातें कह दी और 10 मार्च उन्नीस सौ अड़सठ में दोनों ने शादी कर ली। डॉक्टर चमनलाल और vaijanti mala को एक बेटा भी है। vaijanti mala अपनी शादीशुदा जिंदगी में काफी खुश हैं। अब वो पूरी तरह से फिल्मों से दूर हो चुकी हैं। साल उन्नीस सौ चौरासी में vaijanti mala पहली बार सांसद यानी एमपी बनकर लोकसभा पहुंची थी। vaijanti mala चेन्नई की बड़ी नेता मानी जाती है। वो भारतीय जनता पार्टी से जुड़ी हुई हैं। सोशल मीडिया पर पिछले कुछ दिनों से एक रील मेरा दिल ये पुकारे आजा खूब वायरल हो रहा है। सभी इस गाने पर अपना वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर पोस्ट कर रहे हैं। दरअसल एक पाकिस्तानी लड़की ने मेरा दिल ये पुकारे आजा गाने पर डांस किया, जिसे भारत में भी खूब पसंद किया गया। तब से ही ये गाना सबकी जुबां पर चढ़ा हुआ है। इसके बाद लोगों ने ओरिजिनल गाना सुना और अभिनेत्री vaijanti mala से वो रूबरू हुए। vaijanti mala ने 2007 में अपनी एक ऑटोबायोग्राफी बॉन्डिंग भी लिखी थी, जिसमें उन्होंने अपने दोनों ही को स्टार्स के साथ किसी भी रिलेशनशिप की खबरों को गलत बताया था। ये दो स्टार्स कौन थे, उनके नाम हमने पहले भी लिए और एक बार फिर आपको बता देते हैं। पहला राज कपूर और दूसरा दिलीप कुमार। दोस्तों, आपको हमारी ये कहानी कैसी लगी आप हमें जरूर बताएं और comment करके ये भी बताइए कि आप आगे किस अभिनेता या अभिनेत्री के बारे में जानना चाहते हैं। हम आपके लिए हर रोज इस तरीके के किस्से लेकर आते रहेंगे। इसीलिए आपके लिए जरूरी भी है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबाइए, जिससे कि हर वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचेगा। इस वीडियो के लिए अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।